Hello guys, welcome back All Bangla Technology. Please subscribe this channel All Bangla Technology and press the bell icon latest technology video सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड, तो आज हमारा शॉप पे एक नया कस्टमर आया है। कस्टमर ने चूज़ किया है डेल का राइजन थ्री जो laptop है, four G B RAM, one T B hard disk, fifteen point six and original Windows ten जो है, इस laptop को चूज़ किया है। और इस laptop में ssd नहीं है तो हम लोग ssd लगाएंगे। nvme ssd जो है डब्ल्यू डी का, इस ssd को install करेंगे laptop में पूरा। और प्लस इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ओरिजिनल windows 10, उसको भी ट्रांसफ़र करेंगे, windows 10 को ssd में ट्रांसफ़र करेंगे। तो गाइस वीडियो को फुल देखना, स्किप मत करना। और मेरे चैनल पे जो जो भी नया है प्लीज़ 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 मेरे चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए नया टेक्नोलॉजी अपडेट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो गाइस, तो सबसे पहले हम हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, स्क्रू मतलब laptop का जो पीछे जो स्क्रू होता है, स्क्रू को सब खोलना पड़ेगा। डेल का जो नया मॉडल किया है inspiron, डेल का राइजन हो, आई फाइव हो, I three हो, जो भी मॉडल है नया जो सीरीज़ लॉन्च किया है, इसका जो आ, मतलब जो कवर है इसको खोलना में बहुत ही आसान है खोलना। तो दोस्तों आप लोग इजी laptop को खोल सकते हैं, अपने घर पे ही खोल सकते हैं। अगर आप लोग चाहे तो आप लोगों को laptop में ssd नहीं है, आप लोग का laptop पुराना है, आप लोग इस वीडियो को देख के आपका laptop इजी खोल सकते हैं, दिक्कत नहीं है laptop खोलने में। तो laptop खोलने से पहले आप सबको एक बात बता दूं कि पीछे जो स्क्रू होता है को वो क्या होता है कि सब laptop में डिफरेंस होता है। जैसे कि पुराना वाला जो laptop होता है, पीछे का स्क्रू जो होता है छोटा वाला होता है, इसलिए वो उसको आप लोगों को देखना ज़रूरी है। तो laptop खोलने के लिए तो प्लास्टिक का एक कीट होता है, उसको आप लोगों को लेना पड़ेगा, नहीं तो आप लोग कैंची व चाकू से खोलेंगे तो क्रैश क्रैश पड़ जाएगा laptop में। इसलिए प्लास्टिक का कोई भी कीट यूज़ कीजिए तो laptop खोलने में आसानी होगी। तो देख सकते हैं दोस्तों laptop खोल रहा है। तो इस laptop में और एक बात है, इस laptop में जो देखने में है बहुत ही खूबसूरत देखने में है। laptop का कलर जो है डार्क ब्लू है और डार्क ब्लू देखने में बहुत ही अच्छा है। inspiron आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हमारा laptop खुल चुका है। आप अभी आप लोगों को दिखाएंगे कि laptop में अंदर क्या क्या होता है और क्या रहता है laptop के अंदर। तो दोस्तों अभी आप लोग देखिए, इसका जो बैटरी होता है, बैटरी बहुत ही बड़ा होता है। थ्री सेल का बैटरी है ये, थ्री सेल का बैटरी डेल का बहुत ही बड़ा है और इसका बैकअप भी बहुत ही ज़्यादा देता है। और हार्ड डिस्क को देखिए कैसा लगा रहता है। और ये जो है ये फ़ैन है, मतलब laptop जब हीट हो जाता है, मतलब गर्म हो जाती है, तब फ़ैन रन करती है। और रैम और एक ऑप्शन है रैम लगाने के लिए।
और SSD आप लोग देख सकते हैं, SSD लगाने का ऑप्शन जो है SSD लिखा हुआ है। और रैम का जो स्लॉट है, रैम आप लोग और भी बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आप लोग एट जी बी और लगाएंगे तो लगा सकते हैं, कोई बात नहीं है। तो दोस्तों ये हमारा रहा nvme का SSD WD का। तो इस SSD को हम लगाएंगे हमारा laptop में। तो <clears throat> इसका जो SSD है nvme का, इसका स्पीड बहुत ही ज़्यादा है। ये नॉर्मल SSD के लिए, नॉर्मल SSD से बहुत ही बहुत ही ज़्यादा स्पीड है इन nvme ssd का, और इसका कीमत भी ज़्यादा होता है नॉर्मल SSD से। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, इसका पैकिंग बहुत ही अच्छा है, हैवी पैकिंग होता है। दोस्तों हम अभी इस SSD को इंस्टॉल करेंगे इस laptop में। इंस्टॉल मतलब लगाएंगे। तो इसको लगाने के लिए कुछ भी देखने का ज़रूरत नहीं है, आप लोग देख सकते हैं इसका स्क्रू जो होता है laptop में पहले से लगा होता है, उसको पहले खोल लीजिएगा। उसको पहले धीरे से खोल लीजिएगा, छोटा सा स्क्रू रहता है SSD के लिए। तो उसको खोलने के बाद आपका जो SSD में जो देख सकते हैं, SSD लगाने में कोई दिक्कत नहीं होता है, आप लोग इजी लगा सकते हैं कि छोटा सा रैम जैसा ही होता है। तो धीरे से पुश कीजिएगा तो लग जाएगा आराम से। तो लगने के बाद आपको जो स्क्रू होता है, स्क्रू स्क्रू को धीरे से लगा देना है, टाइट कर देना है और SSD हमारा फिक्स्ड हो जाएगा। तो SSD हम लोगों को लग गया है। अभी अभी हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, इसका जो पीछे का कवर है उसको हम लोग पहले जैसा कर देंगे, फिर से स्क्रू वाला स्क्रू लगा के पहले जैसा कर देंगे। तो दोस्तों <clears throat> मेरा चैनल पे जो भी नया है प्लीज़ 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 मेरे चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ऐसे ही नया टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों हम लोग अभी इसको कवर को लगा देंगे, जैसा था वैसे फिर से वैसा कर देंगे। कस्टमर का नया laptop है इसलिए कस्टमर सामने बैठा हुआ है, देख रहा है कि laptop में कैश वगैरह कुछ भी पर पड़ता है कि नहीं। तो कोई बात नहीं दोस्तों, आप लोग ऐसे laptop खोलेंगे तो कुछ नहीं होगा। laptop खोलने में बहुत ही आसान है laptop खोलना। आप लोग इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो इजी सीख जाएंगे। तो दोस्तों अभी हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है, आप लोगों को दिखाएंगे कि SSD में Windows 10 ओरिजिनल को हम लोग कैसे लाएंगे। तो हमारा जो ओरिजिनल Windows 10 है वो तो हार्ड डिस्क में इंस्टॉल है। अभी उस हार्ड डिस्क का ओरिजिनल Windows 10 हम लोग SSD में ट्रांसफ़र करेंगे। एकदम इजी है, आप लोग देखेंगे तो खुद ब खुद कर सकते हैं।
कोई बात नहीं, जो भी हमारा चैनल पे नया है प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए नया टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों इजी आप लोग को laptop का स्क्रू जैसा था वैसा ही फिर से टाइट कर दीजिएगा तो इजी सब कुछ लग जाएगा। देख सकते हैं स्क्रू टाइट हो गया है और हमारा laptop भी रेडी हो गया है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं laptop में ssd लग चुका है। तो अभी हम लोग इस laptop को ऑन करेंगे। तो पहले नया laptop है इसलिए आप लोगों को चार्जर लगाना पड़ेगा। हम लोग पैकेट से अभी चार्जर निकालेंगे, देख सकते हैं दोस्तों पैकेट से चार्जर निकाल रहा हूँ। और इस जो नया laptop होता है, और एक बात है, नया laptop में आप लोग चार्जर के बिना laptop नहीं ऑन होता है। मतलब कोई भी नया laptop हो बैटरी डेड रहता है, इसके लिए पहले तो चार्जर लगाना ज़रूरी है। तो दोस्तों और एक और एक बात है, अगर आप लोगों का कोई भी नया laptop होता है कुछ दिन पुराना कि आप लोगों का laptop ऑन नहीं हो रहा है, तो आप लोगों का laptop मतलब पीछे से खोल के आप लोगों का बैटरी जो कनेक्शन होता है मदरबोर्ड से, वो मदरबोर्ड का कनेक्शन एक बार खोल के लगाने से, चार्जर कनेक्ट करने से आपका laptop ऑन हो जाएगा। ये एक प्रॉब्लम है नया laptop को, नया laptop का ये नया प्रॉब्लम है। आप लोग ऐसा करेंगे तो आपका laptop ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं कि चार्जर के कनेक्ट कर रहे हैं बोर्ड में, बोर्ड से laptop में कनेक्ट करना पड़ेगा। तो दोस्तों मेरे चैनल पे जो भी नया है प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए नया टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों हमारा चार्जर कनेक्ट हो गया है। अभी आप लोगों को दिखाएंगे कि laptop को ऑन करके। और एक बात जो है कि इस laptop में ऑपरेटिंग सिस्टम ssd में डालने के लिए है, जो है ये रहा हमारा pen drive UEFI mode Windows 10, UEFI mode Windows 10 जो है आप लोग UEFI mode Windows 10 मारेंगे तो ऑटोमेटिक ओरिजिनल जो विंडोज़ है आप लोगों का चला आएगा। मतलब ssd में UEFI mode install करेंगे तो ऑटोमेटिक आप लोगों का ऑपरेटिंग सिस्टम ओरिजिनल चला आएगा, क्योंकि मदरबोर्ड में सेट होता है। पहले जो होता था कि सीरियल नंबर वगैरह आता था, अभी तो सीरियल नंबर नहीं है, अभी UEFI mode से हो जाता है। तो दोस्तों पेन ड्राइव लगाने के बाद आप लोग को बाईस में जाना पड़ेगा, बूट में। बूट में जाने के लिए एफ ट्वेल्व दबाना है। एफ ट्वेल्व दबाने के बाद आप लोग देख सकते हैं दोस्तों के फर्स्ट जो ऑप्शन है UEFI mode HP का जो पेन ड्राइव दिखा रहा है, तो उसमें क्लिक कीजिए। उसमें क्लिक करने के बाद थोड़ा लोड लेगा विंडोज़। तो देख सकते हैं दोस्तों फॉर्मेटिंग का जो ऑप्शन है वो चला आएगा सामने। तो आप लोगों को ये जो विंडोज़ होता है इसको नेक्स्ट करना पड़ेगा। नेक्स्ट, तो नेक्स्ट करने के बाद इंस्टॉल, इंस्टॉल करने के बाद आपको जो नेक्स्ट स्टेप जो आएगा उसके लिए आप लोगों का थोड़ा वेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट स्टेप देख सकते हैं दोस्तों, सेटअप इज स्टार्टिंग. तो इसको नीचे जो टिक मार्क चिन्ह है उसको टिक मार्क करके आप लोगों को नेक्स्ट करना पड़ेगा। तो टिक मार्क कर दीजिए इजी, उसके बाद नेक्स्ट कीजिए। तो नीचे का ऑप्शन क्लिक कीजिए तो आप लोगों का पार्टीशन जो है पूरा शो करेगा। देख सकते हैं दोस्तों, आप लोगों को जो हार्ड डिस्क में जो भी इंस्टॉल है पहले का वो सब आप लोग डिलीट कर दीजिए। हार्ड डिस्क पूरा डिलीट कर दीजिए, पूरा पार्टीशन डिलीट कर दीजिए। तो, तो मैं सब कुछ डिलीट कर रहा हूँ, जो डेल का ओरिजिनल विंडोज़ का रिकवरी का जो भी है सब कुछ डिलीट कर रहा हूँ। इसको डिलीट करने का तो कुछ भी नहीं होगा। आप लोगों का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, आप लोगों का पेन ड्राइव में जो ई एफ आई मोड वाला Windows 10 है उसको आप लोग एस एस डी में इंस्टॉल करेंगे तो इंस्टॉल करने के बाद अपडेट करेंगे तो सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, हमारा हार्ड डिस्क जो है वन टी बी का हार्ड डिस्क था उसको डिलीट कर चुके हैं हम। और नीचे जो एस एस डी लगा हुआ है एस एस डी शो कर रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, पार्टीशन 2 में एस एस डी शो कर रहा है। तो हम लोगों का जो एस एस डी था दो सौ पचास जी बी का था, तो अभी इस दो सौ पचास जी बी को हम लोग इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम को डाल देंगे। तो इसके पहले हम लोगों को क्या है, हार्ड डिस्क का पार्टीशन करना पड़ेगा। तो कोई बात नहीं, हार्ड डिस्क का पार्टीशन कर लीजिए। हम दो पार्टीशन करेंगे फिफ्टी फिफ्टी, तो दो पार्टीशन कर लिया आप लोगों का। आप लोग तीन भी कर सकते हैं, चार भी पार्टीशन कर सकते हैं। तो मैं दो पार्टीशन करूँगी क्योंकि हार्ड डिस्क का जो भी जितना पार्टीशन ज़्यादा होगा उतना हार्ड डिस्क का प्रॉब्लम ज़्यादा आती है। तो इसलिए पार्टीशन कम कीजिए तो अच्छा चलता है लैपटॉप। तो, तो दोस्तों आप लोग कर सकते हैं पार्टीशन इजी एकदम, आप लोगों का जितना भी मर्जी है आप लोग कर सकते हैं। पार्टीशन दो करने से अच्छा होता है। तो देख सकते हैं दोस्तों, हमारा एक पार्टीशन बन चुके हैं और द्वितीय पार्टीशन जो है उसको अप्लाई कर देते हैं। तो द्वितीय पार्टीशन भी हो गया है, सेकंड पार्टीशन। अभी हम लोगों को क्या करना है, अभी हम लोगों को जो क्या है एसएसडी को सिलेक्ट करना पड़ेगा। एसएसडी को पार्टीशन को सिलेक्ट करने के बाद हम लोग नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने से क्या होगा कि ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक ssd फॉर्मेट लेके विंडोज़ लोड हो जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम लोगों का जो विंडोज़ है विंडोज़ इंस्टॉल में बैठ गया है। अभी हम लोगों का लैपटॉप में ओरिजिनल Windows 10 ही आएगा बिल्कुल। और इसके बाद इसको लोड होने के बाद इस विंडोज़ को फुल अपडेट कीजिए। फुल अपडेट करने के बाद आप लोगों का लैपटॉप ऑटोमेटिक रेडी हो जाएगा। आप लोग लैपटॉप का स्पीड भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा स्पीड होता है। तो दोस्तों हमारा लैपटॉप रेडी हो गया है Windows 10। तो अभी हम लोगों को क्या करना है, पहले तो हम लोगों को इस लैपटॉप में अपडेट करना पड़ेगा। मतलब ओरिजिनल Windows 10 जो है उसको तो हमने फॉर्मेट कर चुके हैं, इसके लिए हम लोगों को लैपटॉप अपडेट करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप लोगों को लैपटॉप अपडेट कर लीजिएगा पहले ही, नहीं तो आप दो दिन बाद भी, दो दिन तीन दिन बाद भी आप लोग अपडेट कर सकते हैं, कोई बात नहीं दोस्तों। Thank you for full watching my video.